एक बार फिर से आप सभी का RAS junction पर। तो एक और नया अपडेट लेकर के मैं हाजिर हूँ आप सभी के साथ। आप में से अधिकांश छात्र जो RAS का इंटरव्यू दे रहे हैं वो भी एक वेटिंग मोड में है, ठीक है। और इसके अलावा जो छात्र वर्तमान में 2023 की जो RAS आगामी परीक्षा है उसको लेकर भी चिंतित है, तो दोनों ही चीज़ों का जवाब ढूंढने की हम कोशिश करेंगे। अपने पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था और प्रोबेबिलिटी बताई थी कि अगर RAS के इंटरव्यू शुरू होंगे तो वे मई 2023 में ही शुरू होने की संभावना है, उससे पहले ऐसा कुछ नहीं होने वाला। तो ये एक आज के दैनिक भास्कर अखबार का जो है कटआउट है, तो आप देख सकते हैं ras 2021 के इंटरव्यू अगले माह से शुरू हो सकते हैं, ऐसा इसमें हेडिंग है। 25 अप्रैल 2023 का ये आपके जयपुर अंक का और अजमेर अंक दोनों में ये खबर छपी है। तो इसमें लिखा है कि राजस्थान लोक सेवा आयोग ras 2021 संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा के इंटरव्यू अगले महीने से शुरू कर सकती है। उसका रीज़न है कि जो एसआई के इंटरव्यू है उनका सातवां चरण अभी चल रहा है और आठवां चरण जल्दी जो है शुरू होने वाला है और उम्मीद है कि उसके बाद में आपके जो है एसआई के इंटरव्यू पूरे हो जाएंगे। तो एक बैठक सोमवार को जयपुर में हुई और इसमें संकेत मिल रहे हैं कि RPSC ने तैयारी शुरू कर दी है, क्योंकि इस बैठक में जो है भर्ती परीक्षा में निःशक्त जन अभ्यर्थियों का जो आरक्षण है उसको लेकर कार्मिक विभाग जो है उससे चर्चा की गई है। अब यहाँ से चूंकि प्रारंभिक परीक्षा मुख्य परीक्षा हो चुकी है, मुख्य परीक्षा का परिणाम भी आ गया और डीएफ फॉर्म भी भर चुके हैं, तो ऐसे में जिन छात्रों को वेट था वो अब ये सुनिश्चित कर लेवें कि अगले महीने मई या फिर आपके आगामी महीने जून, मई और प्रोबेबिलिटी जून, इन दोनों ही महीनों में आपके जो है कंफर्म आपके इंटरव्यू शुरू हो जाने चाहिए, अगर बाकी कोई और समस्या नहीं आती है तो। तो ये तो हो गई ras 2021 के इंटरव्यू की बात। दूसरी बात आती है ras 2023 के notification की, क्योंकि उसको लेकर भी छात्र काफ़ी चिंतित हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले कि जब तक आपके ras 2021 के इंटरव्यू चल रहे हैं तब तक जो है इंटरव्यू कंप्लीट नहीं होते हैं, तब तक आपके कोई चांसेस नहीं है आपके नया notification आने की। मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ क्योंकि RPSC का ये एक सिस्टम रहा है शुरुआत से, जब तक पिछली भर्ती पूरी नहीं होती है वो अमूमन जो है नया notification नहीं निकालती। खाली एक बार 2016 का notification इस तरह से निकाला गया था जब 2013 की भर्ती पूरी नहीं हुई थी और उससे पहले ये notification आ गया था, क्योंकि 3 साल का लंबा समय निकल चुका था। तो अब हम उम्मीद कर सकते हैं कि अगर उसी पैटर्न को फॉलो करे तो आपका जून में भी notification आ सकता है, मई या जून में। और अगर उसको फॉलो नहीं करके और जो नॉर्मल ढर्रा जो चल रहा है जिसमें कि लास्ट एग्ज़ाम के इंटरव्यू का रिजल्ट आएगा उसके तुरंत बाद में, जैसा कि 13 जुलाई 2021 को आपका 2018 की भर्ती का रिजल्ट आया था और उसके बाद में 21 जुलाई को अगले नोटिफिकेशन की बात हमारे सामने आ गई थी, ठीक है। तो ये वाला जो सिस्टम अगर फॉलो होता है तो आप मान के चलो कि मई में अगर इंटरव्यू स्टार्ट हो जाते हैं तो अगस्त महीना वो प्रोबेबिलिटी है कि अगस्त 2023 और सितंबर 2023 में आपका नया नोटिफिकेशन यहाँ पर आ सकता है। और यदि उसको न लेकर के 2016 वाले पैटर्न पे RPSC जाता है तो हो सकता है वो आपके मई या जून में, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी इसलिए कम है क्योंकि अभी तक कार्मिक विभाग को वापस से लगभग जो 900 के करीब पद हैं उनकी अभ्यर्थना भेजी जाएगी और वो अभ्यर्थना जाने के बाद में ही जब वो क्लियर होगा, उस पर जो सेग्रीगेशन होगा पोस्ट का, वो सारा सब कुछ क्लियर करने के बाद ही RPSC जो है नई भर्ती निकालेगा। तो अभी के लिए आप सभी तैयारी में जुटे रहें, दोनों ही जो इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं वो छात्र भी, और जो अभ्यर्थी अब 2023 में अपीयर होना चाहते हैं तो वो तो शुरू कर ही दें। खास करके करंट अफेयर्स, इकोनॉमिक रिव्यू, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको प्रीलिम्स में बूस्ट करती है आपकी तैयारी को और आपको बीस हज़ार छात्रों के बीच में अपने आप को सेलेक्ट होने में मदद करती है। दोनों की कोर्सेज RAS junction app पर भी अवेलेबल हैं, तो आज ही आप RAS junction app को जरूर ज्वाइन करें। करंट अफेयर्स की डेली क्लासेस हमारी हो रही है, उनको आराम से आप देख सकते हैं RAS junction पे, तो चैनल को आप ज्वाइन कर लेवें, ठीक है। टेलीग्राम भी आप हमारा ज्वाइन कर लेवें और यूट्यूब पर डेली क्लास देखने की कोशिश करें, क्योंकि डेली की हुई मेहनत जो है आपको ज़्यादा मजबूत बनाती है, ज़्यादा बेहतर बनाती है बाकी छात्रों की तुलना में। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर थी जो मैंने आप तक पहुंचाई है। उम्मीद करता हूँ आप इससे संतुष्ट होंगे। तो चलिए इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ और अगले वीडियो में फिर से जो भी कोई इंपॉर्टेंट अपडेट होगा वो आप तक लाऊंगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।